बच्चों को विभिन प्यकार की बिमारियों से बचाने के उद्देशे से सिविलाइन इस्थित मैथोडिस कन्या इंट्रो कॉलिज में शिक्षा विभाग दुआरे एक बैटक का आयोजन किया गया बैटक की अध्यक्षता जिलविध्याले निरिख्षक ने की बैटक में बिमारियों से बचाने पर चड़्चक की गई साथी नो अगस को विरक्षा रोपन के कार्यकरम पर भी चड़्चक की गई साथी मंदल के सभी प्यदानाचारे को देशा निर्देश दिए गई बेटा को सफल बनाने में परदानाचारे मदुबाला त्यागी राजकला इंटर कॉलेज नीलम पवाद परदानाचारे प्रभादेवी शैशी आरे आदी परदानाचारे मौजूद रहे कभी कंप्रीट हो जाए तो इस बैठक में मुख्य रोप से जो अभी हमारे राजसरकार का एक लक्ष है नौ तारीक को दिर्यात बिर्चा रोपन का उसमें 40,000 बिर्च्षों को लगाये जाने का लक्ष है मादमी जन्पदस्तर से तयार किया गया है और उसमें सभी हमारे जो राजकी और सायताप्राव विद्याले हैं उनको विद्याले वार लक्ष आवंटित किया गया है कि नौ तारीक को भर्मटसील रहेंगे और सभी विद्यालियों में जो हमारे पौधे हैं और पौधे सा समय पहुंच जाएं और उनका ब्रिक्षारोपन का कारिक्रम सकुसल संपन हो यह मुख्य रोप से आज जो बैठा गुलाई गई थी उसका ये कुद्जस ये था दूसरा हमारा जो एक विफ्स कारिक्रम चल रहा है जिसमें आयरन और विटामिन सी का सप्लिमेंट बच्चों को दिया जाता है जो हम सब जान रहे हैं कि हमारा जो बुरादाबाद जनपद है इसमें एनिमिक जो हमारे बच्चे हैं उनका प्रस्ट काफी अधिक है और हम सब जानते हैं कि अगर बच्चा एनिमिक है तो वह विभिन प्रकार की विमारियों से गर्सित होता है वाइरल और जो वैक्टरियल इंफेक्शन है वह अप्ट शाक्रित उनमें अधिक होता है तो यह अभियान जो स्वास्त विभाग द्वारा और सिक्षा विभाग के सबन्वी सरयोग सेरा सरकार द्वारा चलाया जा रहा है जिसमें जितने भी हमारे बच्चे विद्यालेओं में पढ़ रहे हैं जो 10 बरस से 19 बरस की आई वर्क के हैं उन बच्चों को आईरन सप्ल लोगों ने आज की है